YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
कुल्लू की बात करेंगे। भुंतर हवाई अड्डे के रनवे को सात सौ मीटर और बढ़ाने के लिए जिला प्रशासन ने तीन सौ मीटर भूमि का जायजा लिया है। इस दौरान पता चला है कि कितनी जमीन सरकारी है और कितनी निजी। कुल्लू मनाली दौरे पर आए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने इस बात का खुलासा किया था कि जल्द ही भुंतर हवाई अड्डे का विस्तारीकरण किया जाएगा। लिहाजा प्रशासन ने सी एम के खुलासे के बाद अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। उधर एयरपोर्ट अथॉरिटी ने भी आई I T Roorkee से सर्वे करवाया था। आई I T के इंजीनियर्स द्वारा हवाई अड्डे के किए गए सर्वे के तहत रनवे को अब छह सौ साठ मीटर और ज्यादा बढ़ाया जाना है। एस डी एम कुल्लू डॉक्टर अमित ने बताया कि पहले चरण में तीन सौ मीटर भूमि का चयन किया गया है। प्रशासन जल्द ही सरकार और एयरपोर्ट अथॉरिटी को इसकी रिपोर्ट सौंपने जा रहा है। अथॉरिटी द्वारा एक लेटर भी जारी किया जाएगा, जिसके बाद आधुनिक यंत्रों के साथ ब्यास नदी के किनारों पर भी भूमि को चिन्हित किया जाएगा।
हम भुंतर एयरपोर्ट में गए, एयरपोर्ट डायरेक्टर और हमारी जो लोकल रेवेन्यू अथॉरिटीज़ थी, हमारे जो नायब तहसीलदार भुंतर हैं और पटवारी कानूनगो जो कंसर्न थे, उनको लेके मैं स्वयं मौके पे गया। हमारा जो पहला प्रोजेक्ट है वो तो काफ़ी बड़ा है, उसके लिए तो पूरा व्यास नदी को डाइवर्ट करना पड़ेगा और उसमें कई अरबों रुपए का जो है उसमें इन्वेस्टमेंट है। तो वो प्रोजेक्ट थोड़ा सा क्योंकि महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है, उससे जो हमारा एयरपोर्ट है वो आगे भुंतर की तरफ जो है और आगे फैलेगा। हम सेटलमेंट विभाग से उन इंस्ट्रूमेंट्स को मांगेंगे और उसकी नपाई करेंगे और पूरा प्रपोजल बना के एयरपोर्ट को देंगे, ताकि जो है वो उसको सैंक्शन करवा के जो है एयरपोर्ट विस्तारीकरण का जो कार्य है उसको फटाफट कार्यान्वित किया जा सके।